कपाली में हुआ इफ्तार पाटी का आयोजन शामिल हुए पुर्व मंतरी राम्चंदर साहिस और हरेलाल महतो सराइकेला खरसावा जिले के कपाली ओपी अंतरगत डेम डुबी में आजसू पाटी के कल्लू अनसारी के नितृत में इफ्तार पाटी का आयोजन किया गया जिसमें जारकंड के पुर्व मंतरी राम चंदर साहिस आजसू पार्टी के केंद्रिय सचीव हरेलाल महतो समेत कई आम से खास शामिल हुए इस दोरान मुलक और राज की सलामती की दुआएं मांगी गई वहीं पुर्व मंतरी राम चंदर साहिस ने कहा सामोहिक इफ्तार के आयोजन से शांती और सदभावना बढ़ती है इस इफ्तार पाटी में मुख्रूप से जारकंड के पुर्व मंतरी राम चंदर साहिस आजसुनेता हरेलाल में तो आजसुनेता कल्लू अंसारी मोहमत कुर्बान समेत कई गणमाने लोग शामिल हुए कुपाली में आज इफ्तार पाटी रखा गया था कलू अंसार जी के नितरित में अज हम लोग इहां पहुंचें इतर पाटी में बहुत अच्छा लगा चुकि अस्था और समाजी के भन धर्मिक महन्यताएं बहुत एक बड़ा बीसाई है और ये महिना जो रमजान का महिना है रमजान का महिना को पवित्र महिना माना जाता है लोग इसको बड़ी पवित्रता के साथ इस महिना को मनते हैं और इसी महिना के अंदर ही इप्तार का भी आयोजन होता है अप्तार पाटी का प्रोग्राम अंसार्णागर डेंग्डू में में किया गिया आने वाले समय में यीद का तवहार का सुखामना इंडियें पूर मंत्री ज्हारकन सरकाटे रामचंडर सहीज जी थे आईसु पाटी के महासाथी भरेलाल महतोवी थे और आईसु पाटी के बहुत कारिच करता थे हमारे लोग पूरे भस्ती के माँ भहन भी थे रोजा रखे थे अफ्तार पाटी कराएं इद का सुखामना इदिये ताक वो संदेस आईसु पाटी के तरफ से दे रहें कि हिंदू मुसलम सब मिल के इद मनाया जाए सब लोग आये सब लोग को हमने बुलाएं थे अर यह जैसा लगता है कि आज 27 मारात हम लोगे कल आलवदा का जुमा है हमने दुआ करेंगे पुरे माईजी ताइसु पाटी के तरफ से हरे लनवातों के आने नहाले समय में शुद कामनाई दीन अच्छा आजाए अच्छा क सब्सक्राइब के लिए हमारे पेस्बूक पे चातर ताइमस को गूगल प्ले स्टोर्स इंस्टॉल करना बिल्कुर नभूलें